हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त प्रकाश और वंस अगेन मोस्ट welcome है। Friends, we are discussing about the some MCQs, static GK MCQs, specially for UPSC prelims 2021। 2021 का जो प्रीलिम्स डेट बताओ रे कब है? टेंथ ऑफ अक्टूबर। स्कोर कितना? 120 नंबर से एक भी नंबर कम मंजूर नहीं है, ये टारगेट है अपना। तो फ्रेंड्स, खाली करंट अफेयर करंट अफेयर ही मत करना, स्टैटिक जीके भी ज़रूरी है और मैं ये कंटिन्यू करवा रहा हूँ। करंट अफेयर की सीरीज़ मेरी अलग चल रही है। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करना है, शेयर भी करना है और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी करना और कमेंट तो ज़रूरी है यार, कमेंट नहीं करते आप। लीजिए स्टार्ट करते हैं। This is the first question. Polity की सीरीज चल रही है, एक बार ज़रा क्वेश्चन को थोरोली पढ़ लीजिए, आराम से मस्ती से पढ़िए मित्रों, मस्ती से एकदम बिंदास होकर के। फ्रेंड्स, एक ऑर्गेनाइजेशन है देश में, CAT, central administrative tribunal. तो पहला तो मेरा क्वेश्चन आपसे यही है, कमेंट बॉक्स में बताएंगे ये CAT कब बना था, CAT कब बना था। मैं मोटा मोटी बता दूं कि CAT का काम क्या है कि जो भी जो आपके अधिकारीगण होते हैं, जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स के बीच में लड़ाई हो गई या उनका कोई इश्यू है तो उसको कौन रिजॉल्व करेगा, तो उन लोगों के लिए ये बनाया गया है। तो आपको बताना है कि CAT के दायरे में या CAT के जो लिमिट है उसमें कौन-कौन से लोग शामिल हैं। बताओ जल्दी बताओ रे भाई, सोचो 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 सोचो, क्या आंसर हो सकता है। कम ऑन, क्या उसमें सुप्रीम कोर्ट के ऑफिसर्स आएंगे? क्या उसमें जो अपना सेक्रेटरिएट है उसके कर्मचारी आएंगे, या ऑल इंडिया सर्विसेज के लोग आएंगे, या फिर जो अपने सिविलियन पर्सनालिटीज होती हैं डिफेंस सर्विसेज की वो आएगी? कौन-कौन लोग आएंगे? सोच के रखें, क्वेश्चन बहुत ही तगड़ा है। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है साहब C for CAT, C is the perfect answer. क्यों फ्रेंड्स, CAT क्यों लाया गया था? CAT इसीलिए लाया गया ताकि जो भी आपके आ, जो ऑल इंडिया लेवल के जो ऑफिसर्स हैं, जैसे आईएएस हैं, आईपीएस हैं, ये सारे, साथ ही साथ आपके जो एसएससी सीजीएल के थ्रू आप सेंट्रल लेवल के जो स्केल 1 एंड स्केल 2 हैं, और सिमिलरली जो आपके आ, जो डिफेंस सर्विसेज होती हैं उसमें कुछ सिविलियंस पर्सन्स होते हैं, सिविलियन पर्सन्स, तो वो लोग भी इसमें शामिल हैं। बट इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट कि ये लोग शामिल नहीं हैं। कौन?
मैं बता दूं आपको, इसमें जो ये लोग हैं सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जो ऑफिसर्स हैं वो शामिल नहीं है। रट लो इसको, एक्सेप्शनल, सुप्रीम कोर्ट के ऑफिसर्स शामिल नहीं हैं। और जो सेक्रेटरिएट है आपका, सेंट्रल सेक्रेटरिएट, उसके कर्मचारी या उसके मेंबर्स भी शामिल नहीं है, ध्यान रहें। ओके, एक इंपॉर्टेंट चीज, अब आपसे पूछ लें कोई, क्या कैट के डिसीजन के अगेंस्ट आप कोर्ट जा सकते हो? बोलो, जा सकते हो क्या? तो फ्रेंड्स पहले ऐसा था, पहले ऐसा बोला गया था कि सीएटी के डिसीजन के अगेंस्ट आप सुप्रीम कोर्ट तो जा ही सकते थे, ओरिजिनली आप सुप्रीम कोर्ट तो जा सकते थे, लेकिन हाई कोर्ट इस मामले में कोई सुनवाई नहीं कर सकता है। लेकिन अभी 1997 में चंद्र कुमार मामले में यह डिसीजन आया कि भाई अगर कोई मामला राजस्थान में है, मान लीजिए कोई सेंट्रल एम्प्लॉय राजस्थान में काम कर रहा है, तो राजस्थान हाई कोर्ट को क्यों रोकोगे आप? उसे भी तो इस मामले में सुनवाई का अधिकार होना चाहिए। तो कैट के विरुद्ध अपील केवल सुप्रीम कोर्ट में ही की जा सकती है मोटा मोटी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के एक डिसीजन से अब आप आ, हाई कोर्ट में भी इसके अगेंस्ट अपील दायर कर सकते हैं। दो क्वेश्चन तैयार हो गए। कैट के अगेंस्ट आप अपील कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। पहले सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में कर सकते थे, अब हम हाई कोर्ट में भी कर सकते हैं। This is the second question कि फ्रेंड्स अगर देश में इमरजेंसी लगी है, नेशनल इमरजेंसी, आर्टिकल सोचो, आर्टिकल सोचो, आर्टिकल सोचो 352, और वो भी armed rebellion, not the external aggression, सशस्त्र बाहरी युद्ध या आक्रमण नहीं है, आर्म्ड रिबेलियन। अब मैंने पढ़ाया है, रोज पढ़ाता हूं मैं unacademy पर आरपीएससी कैटेगरी में आरएस एग्जाम वालों को। तो मित्रों आप मुझे बताएं, क्या इस केस में आर्टिकल 19 ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा, सस्पेंड हो जाएगा? पहले तो मुझे ये बता दो कि कोई भी इमरजेंसी लगे, दो आर्टिकल ऐसे हैं जो कभी हट ही नहीं सकते। सोचो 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 सोचो। तो अगर आपने इस स्टेटमेंट को निकाला है तो आपका आंसर आ चुका है। आंसर मित्रों केवल दो है, क्योंकि वो दो आर्टिकल हैं 20 एंड 21, 20 एंड 21। कैसी भी इमरजेंसी लगे, कुछ भी हो जाए, ये कभी खत्म नहीं होते हैं। तो फिर खत्म कौन हो? सस्पेंड होंगे। खत्म का मतलब डिसॉल्व नहीं, सिर्फ सस्पेंशन की बात कर रहा हूं मैं। तो मित्रों इसमें ये अगर गलत है तो फिर तीसरा गया, ठाकुर तो गया, केवल दो ही बचता है। तो पहला क्यों गलत है? इसका मतलब सेकंड तो सही है। क्या राष्ट्रपति उस मसले पर कुछ लॉ वगैरह बना सकता है क्या राष्ट्रपति?
तो मित्रों राष्ट्रपति बना सकता है, राष्ट्रपति आपको अपने फंडामेंटल राइट को सुप्रीम कोर्ट जाने से रोक सकता है। कैसे रोकता है बता दूं मैं। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? आर्टिकल 19 सस्पेंड हो जाता अगर इमरजेंसी एक्सटर्नल एग्रीगेशन पे होती, मतलब चाइना ने अटैक कर दिया होता, पाकिस्तान ने अटैक कर दिया होता, कोई बाहरी आक्रमण होता, एक्सटर्नल एग्रेशन, बाहरी आक्रमण होता तो 19 सस्पेंड होता है। बट आर्म्ड रिबेलियन, जिसे अपन इंटरनल इमरजेंसी कहते हैं, उस बेसिस पे आप इसको खत्म नहीं कर सकते। तो मित्रों आर्टिकल 19 नहीं जाएगा क्योंकि आर्म्ड रिबेलियन पे कर रहे हैं। आर्टिकल 21 एंड 22 नहीं है, या होना चाहिए था 20 एंड 21, दूसरा सही है। इंपॉर्टेंट चीज, ये सब कब कहां बोला गया है? आर्टिकल 352 के तहत कौन से फंडामेंटल रहेंगे कौन से नहीं रहेंगे, इनसे दो आर्टिकल डील करते हैं, 358 एंड 359। 358 में क्या बोला है कि आर्टिकल 19 द्वारा मूल अधिकारों के निलंबन और 359 में अनुच्छेद 20 और 21 के अलावा निलंबन, अन्य मूल अधिकार। तो सुनो, ये याद रखना है, आर्टिकल 358 में केवल ये बोला गया है कि आर्टिकल 19 कब सस्पेंड होगा और कब नहीं होगा, जबकि आर्टिकल 359 में अदर फंडामेंटल राइट्स, लेकिन 20 और 21 तो वैसे भी नहीं है। 20 और 21 के अलावा फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड होंगे कि नहीं होंगे, that will be decided by article 359। तो मित्रों जैसे ही 358 ये कहता है कि अगर इमरजेंसी बाह्य आक्रमण के कारण हुई है तो आर्टिकल 19 सस्पेंड खटाक, लेकिन इंटरनल आर्म्ड रिबेलियन है तो नहीं होगा। इसमें जब मोरारजी देसाई सरकार बनी थी 1977 वाली, तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ और इस 358 में दो बातें और डाल दी गई, दो बातें और डाल दी गई, वो मैंने आपको समझा दी हैं कि बाह्य आक्रमण पर तो ये निलंबित होगा और सशस्त्र विद्रोह पर नहीं होगा, वो मैंने बता दिया आपको। बाकी इसमें एक चीज़ और बताई गई, इसको पढ़ना आप ध्यान से, प्रेसिडेंट से रिलेटेड है कि जो राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति ऐसा एक लॉ बना सकता है जिसके तहत आपके जो है वो फंडामेंटल राइट्स को लेकर के आप सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकते, हाई कोर्ट में नहीं जा सकते। लेकिन वो जो पर्टिकुलर उस टाइम सेगमेंट के लिए जो लॉ बनाएगा, जो एक्ट बनेगा, उसी में जो मेंशन है फंडामेंटल राइट, उन्हीं को लेकर के आप रेस्ट्रिक्ट होंगे, बाकी सबको लेकर के आप स्वतंत्र होंगे। तो ये पूरा आप थ्योरी पढ़ना, पूरा डिटेल से समझाया हुआ है। This is the next question मित्रों, बताओ भैया।
पंचायत चुनाव का अधिकार भारत में एक कैसा अधिकार है? Right to contest the election to a panchayat. Come on, hello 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 hello, answer सोच लिया है? तगड़ा क्वेश्चन है मित्रों। This is a fundamental right? No. Natural right? No. Statutory right? No. This is a constitutional right. Why why this call very D? सुन लो मित्रों, एक्चुअली चुनाव लड़ने का अधिकार, वोट देने का अधिकार, अभी इनको आप नॉर्मली लीगल राइट कह देते हैं, बट ये एक्चुअली लीगल का भी थोड़ा सा हायर डिग्री है। आरपीए एक्ट है अपना, पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट 1951 की आ, एक केस आया था जावेद बनाम हरियाणा 2003 का। इसमें बोला गया साफ साफ सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि ना तो फंडामेंटल राइट है और ना ही लीगल राइट है। कौन सा? इलेक्शन लड़ने का, चुनाव में खड़े होने का अधिकार ना तो आपका लीगल राइट है और ना ही फंडामेंटल राइट है। तो फिर ये क्या है? ये एक संवैधानिक है, यानी बोले को बोले तो सांविधिक या संवैधानिक अधिकार है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ध्यान रहे, याद रखना रे। इसके साथ ही मुझे बता दो, पंचायत का जो सब्जेक्ट है बोले तो आ, लोकल गवर्नमेंट, वो कहाँ आती हैं? स्टेट लिस्ट में, सेंट्रल लिस्ट में या किसी और लिस्ट में? कम ऑन मित्रों, भारत की जो संसदीय व्यवस्था है, पार्लियामेंट्री सिस्टम, उसमें कौन कौन सी बातें फॉलो होती हैं बताओ, जल्दी बोलो, कम ऑन। हमारी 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 संसद सॉवरेन है रे भाई, सॉवरेन, संप्रभु है। देख लो, हमारे यहाँ दो प्रकार की एग्जीक्यूटिव्स हैं, एक है नाम मात्र की नॉमिनल और एक है रियल। सही बात है क्या? मुझे नहीं पता। और हमारी जो विधायिका है, आई मीन एग्जीक्यूटिव, वो लेजिस्लेचर के प्रति रेस्पॉन्सिबल है। तो फ्रेंड्स बताइए मुझे मोटा मोटी क्या होगा? आप मुझे पता है दो और तीन में कंफ्यूज हो रहे होंगे, बी और सी में। तो देखिए यहाँ कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है। B is the perfect answer, sorry C is the perfect answer. क्यों? रीजन बताऊं। अब आपसे पूछ लें क्या हमारे यहाँ संसद संप्रभु है, तो बताओ कमेंट बॉक्स में कौन से देश में संसद सर्वोपरि है, डोमिनेंस में है, और कौन से देश में जुडिशरी डोमिनेंस में है। You will say UK के अंदर पार्लियामेंट ही सब कुछ है और यूएसए के अंदर जुडिशरी सबका बाप है। लेकिन इंडिया में दोनों का कॉम्बो है। हमारे यहाँ ना तो पार्लियामेंट हावी है और ना जुडिशरी हावी।
पार्लियामेंट लॉ बना करके जुडिशरी की पावर्स को कर्टेल कर सकता है। सिमिलरली जुडिशरी पार्लियामेंट के किसी लॉ को नलीफाई कर सकता है, खत्म कर सकता है। तो दोनों बातें हैं, तो हमारे यहाँ दोनों का कॉम्बिनेशन है। तो पहला तो पॉइंट यूं ही गलत है। हाँ, ये सही बात है। बताओ तो नॉमिनल हेड कौन होता है नेशन का? नॉमिनल हेड जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में बताना। और रियल हेड कौन होता है? सेंट्रल लेवल पे कौन होता है, स्टेट लेवल पे कौन होता है, ये भी बता देना। और मित्रों, हमारी कार्यपालिका विधायिका के प्रति मोटा मोटी जो लिखा हुआ है वो ये है लोकसभा के प्रति, बट ये स्टेटमेंट यूं ही है, स्टेटमेंट की भावना को समझना है। कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी है, बिल्कुल है, कोई डाउट नहीं है। ओके, विधायिका का मतलब लेजिस्लेचर, पूरी संसद आ जाती है जिसमें। ये कुछ फीचर्स है फ्रेंड्स हमारी पार्लियामेंट्री सिस्टम के। बिल्कुल आगे बढ़ो रे भाई, आगे बढ़ो। This is the last question of today's discussion. निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन के बारे में आपका क्या ख्याल है, बताओ तो। क्या कॉन्स्टिट्यूशन में इनकी क्वालिफिकेशन इलेक्शन कमिश्नर्स की, कितने सालों तक वो रहेंगे, ये सब कुछ मेंशन है? पता नहीं मुझे। और इलेक्शन कमिश्नर्स रिटायर होने के बाद किसी भी कोर्ट में सर्विस नहीं दे सकते, सही बात है क्या? I don't know, मैं नहीं जानता, जल्दी बोलो। Come on, answer will be, answer will be D for Delhi. Why? कारण ये मित्रों, कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी मेंशन नहीं है कि इलेक्शन कमिश्नर से क्या-क्या, जो पावर्स होगी। केवल ये बोला गया है कि एक इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कमीशन होगा देश में, सिर्फ इतना बोला गया है। बिल्कुल उनकी योग्यताओं का जिक्र नहीं है। और सेकंड चीज बता देना मुझे, वो आर्टिकल कौन सा है जो इलेक्शन कमीशन से डील करता है, आर्टिकल कम ऑन बता देना। और अगर कोई इलेक्शन कमिश्नर रिटायर होता है तो वो और भी कहीं सर्विस दे सकता, कोई मनाही नहीं है, कोई मनाही नहीं है, उनकी नियुक्ति हो सकती है दूसरी जगह। ओके बाबा, ठीक है, थैंक यू सो मच। हाँ, एक चीज़ और बता दूं मित्रों, ये मेरे नंबर हैं, आप इस नंबर से मुझे व्हाट्सएप करके डेली की फ्री फैसिलिटी अवेल कर सकते हैं। Daily answer writing for R S mains and I S mains, daily super thirty series तीस M C Q for R P S C prelims and I S prelims, her Sunday test, सब कुछ फ्री है। Nine nine five zero four nine six nine five two इस नंबर से जुड़ जाना आप। ओके बाय बाय, ठीक है।